रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव को लेकर पूर्व मंत्री अजय चंद्राकर का एक बयान सामने आया है। अजय चंद्राकर ने कांग्रेस नेता प्रमे-, प्रमोद दुबे को नेट बॉलर कहा। उन्होंने कहा कि कुल मिलाकर बीजेपी के आदमी हैं प्रमोद दुबे। बीजेपी के लोगों को प्रमोद दुबे नेट प्रैक्टिस कराते हैं। साथ ही कांग्रेस पर निशाना साधा और कहा कि उम्मीदवार भी भारी और प्रचार करने वाले सचिन पायलट भी बाहरी हैं।
छोड़ो, वो हमारे मित्र हैं, वो तो भाजपा के नेट बॉलर हैं। नेट बॉलर समझ गए ना, बल्लेबाजों को जो प्रैक्टिस कराते हैं ना, नेट प्रैक्टिस नहीं होती है तो नेट प्रैक्टिस के लिए एक्सपर्ट बॉलर बुलाए जाते हैं कि भाई ये गड़बड़ हो रही करके, किसी भी खिलाड़ियों से पूछ लो। तो वो, वो भाजपा के नेट बॉलर हैं प्रमोद दुबे जी।
ये हार से बौखलाहट है। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को हार दक्षिण सीधा सीधा दिख रही है, इसलिए क्या, इसलिए उलुल जुलुल, अ, बातें कर रहे हैं। इससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ना है, हम तो अपना काम कर रहे हैं।
तो ये बात साफ तौर पर कह रहे हैं कौन? अजय चंद्राकर, रमन सरकार में मंत्री रह चुके हैं। सीधे रायपुर का रुख कर रहे हैं। हमारे साथ हमारी सहयोगी करिश्मा लाइव जुड़ रही हैं। तो ये बात करिश्मा आप हमारे दर्शकों को भी बताइए कि अजय चंद्राकर जो सियासत में काफी सुलझे हुए नेता कहे जाते हैं, बहुत सोच समझकर बोलते हैं, लेकिन प्रमोद दुबे को उन्होंने नेट बॉलर बता दिया, कहा बीजेपी के ही नेताओं को प्रैक्टिस कराते हैं ये प्रमोद दुबे। तो
जी बिल्कुल, देखा जा सकता है कि लगातार प्रमोद दुबे को लेकर के भी सियासत जो है छत्तीसगढ़ में तेज है, क्योंकि देखा गया कि जब कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी जो है उसकी घोषणा नहीं की थी, उसके पहले से ही देखा गया कि नामांकन जो है प्रमोद दुबे ने खरीद लिया था।
हम्म
उन्हें पूरी उम्मीद थी कि कांग्रेस पार्टी उन्हें कहीं ना कहीं टिकट देगी। उसके बाद देखा जा सकता है कि जब प्रत्याशी की घोषणा की गई तो आकाश शर्मा को बनाया गया प्रत्याशी, और लगातार इस बयान पर जो है सियासत होती रही कि आकाश शर्मा बाहरी नेता है और रायपुर दक्षिण को नहीं समझ पाएंगे।
हम्म हम्म
वहीं जब अजय चंद्राकर से पूछा गया तब उन्होंने कहा कि प्रमोद दुबे अपने ही आदमी है और वो भाजपा के लिए ही काम करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वो रायपुर दक्षिण के ही व्यक्ति हैं, तो वो दक्षिण को ज्यादा अच्छे से समझते हैं, इसीलिए वो यहीं के नेता है।
हम्म जी। हम्म
इसके साथ प्रमोद दुबे ने हाल ही में एक प्रेस वार्ता ली थी जिसमें पांच, पांच हजार करोड़ रुपए के विकासकारी कार्यों को लेकर के उन्होंने भाजपा पर सवाल उठाए थे, सुनील सोनी पर सवाल उठाए थे कि क्या-क्या काम उन्होंने किया है, क्योंकि जनता को कोई काम नजर नहीं आता।
हम्म
तो ऐसे में उन्होंने कहा था कि ये जो अब बात है वो प्रमोद दुबे पर इसलिए नहीं आती है कि उन्होंने नामांकन ले लिया या उन्हें प्रत्याशी नहीं बनाया गया, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो प्रत्याशी बनाया गया है कहीं ना कहीं वो जो प्रत्याशी है वो रायपुर दक्षिण को नहीं समझता है, उससे ज्यादा बेहतर तरीके से प्रमोद दुबे समझते हैं।
जी।
वहीं DEEPak BAIJ से जब पूछा गया कि इस तरीके का बयान जो है अजय चंद्राकर देते हुए नजर आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि रायपुर दक्षिण में भाजपा की हार की बौखलाहट जो है वो नजर आ रही है, क्योंकि डोर टू डोर जनसंपर्क जो है कांग्रेस पार्टी का चल रहा है।
हम्म।
सचिन पायलट का दौरा हो गया, भूपेश बघेल का रोड शो हो गया और तमाम देखा जा रहा है कि बड़े दिग्गज नेता मैदान में उतरते हुए नजर आ रहे हैं। तो उनका कहना है कि जो रिकॉर्ड मतों से भारतीय जनता पार्टी ने रायपुर दक्षिण में अपनी जीत अब तक दर्ज की है, उसे जो है तोड़ने का प्रयास कांग्रेस पार्टी करने वाली है और निश्चित रूप से तोड़ भी सकती है, ऐसा DEEPAK BAIJ का कहना है।
हम्म।
उसे लेकर के उन्होंने कहा कि ये जो डर है वो नजर आ रहा है, इस वजह से भारतीय जनता पार्टी के विधायक नेता इस तरीके के उल जलूल बयान देते हुए नजर आते हैं।
चलिए, ये तो सियासत में इस तरह के बयान करिश्मा आते भी रहते हैं और हमारे दर्शक भी इस बात को बखूबी समझते होंगे, लेकिन एक अपडेट हमारे दर्शकों को इस बात का भी दीजिए कि आज और अभी की बात करें तो रायपुर दक्षिण की लड़ाई किस प्रकार से चल रही है, क्योंकि जाहिर सी बात है कल यानी कि चुनाव प्रचार समाप्त हो जाएगा शाम होते होते तक, तो अभी किस प्रकार का उतार चढ़ाव है, एक अपडेट उसका भी हमारे दर्शकों को दीजिए।
जी बिल्कुल, चुनावी प्रचार प्रसार की बात की जाए तो अभी आपको बता दें कि सुनील सोनी जो कि भाजपा के रायपुर दक्षिण उपचुनाव के प्रत्याशी है, वो रोड शो करने निकले और रायपुर दक्षिण में अभी हम खड़े हैं और यहीं से जो है उनकी रैली अभी निकली है।
हम्म।
इसके साथ देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी के जितने भी दिग्गज नेता है वो हमें कल मैदानों में उतरते हुए नजर आए। इसके साथ अब देखा जाएगा कि कल हो सकता है मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय शाम के वक्त जो है पांच बजे के पहले अपना रोड शो करते हुए रायपुर दक्षिण में नजर आए और जनता को साधने का पूरा प्रयास करते हुए नजर आए, क्योंकि लगातार देखा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी, दोनों ही अपने प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। उनके बड़े दिग्गज नेता मैदानों में उतर गए, कमर कस ली गई है, क्योंकि रायपुर दक्षिण का मतदान जो है वो तेरह तारीख को होना है।
हम्म।
ऐसे में काफी कम समय अब दोनों ही राजनीतिक दलों के पास बचे, उनके प्रत्याशियों के पास बचे, तो जनसंपर्क किया जा रहा है, डोर टू डोर पहुंचा जा रहा है, जनता को अपनी जो है आइडियोलॉजी बताई जा रही है और साथ ही क्या विकास कारी कार्य वो रायपुर दक्षिण को दे सकते हैं या कर सकते हैं, उस पर लगातार जो है जनता से जुड़ा जा रहा है।
चलिए, जनता से जुड़ने का प्रयास तो सभी नेता कर रहे हैं, लेकिन जनता किससे जुड़ेगी ये हम लोग देखेंगे। फिलहाल जिस प्रकार से सियासत लगातार जारी है, वार है, पलटवार है और जनता के लिए भी बहुत कुछ है। जनता किस पर मुहर लगाती है हम देखेंगे। बहरहाल शुक्रिया तमाम अपडेट और तमाम जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए आपका करिश्मा बहुत बहुत शुक्रिया।